कंप्यूटर सिखने के लिए हमारे चैनल लर्न कोडिंग को सब्सक्राइब करें हाई फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको लैन, मैन एंड वैन नेटवर्क के बारे में बताऊंगा मैं नेटवर्क की यह क्या होते हैं साथी साथ डिफ्रेंड्स अमोंग लैन, मैन एंड वैन नेटवर्क इन तिनों में आपस में कि रिच्ट पूरा नयम क्या होता है वैं स्टेंड फॉर वाइड एरिया नेट वर्क तो यह पहला पॉइंट हो गया जिसमें हमने इनका पूरा नेम डिसकस किया ठीक है second point क्या है it is used for building like offices land network का use किसी भी एक particular building में किया जा सकता है और इसलिए किया भी जाता है जैसे आपका अगर office में करिये school में करिये college में करिये तो इस तरह के जगह में आप land network का use कर सकते हैं जहां पर range काफी कम होता है मैं नेटवर्क क्या होता है it is used for city like Kolkata अगर आपको एक पूरे सहर में network establish करना है तब आप मैं नेटवर्क की उस करेंगे यानि metropolitan area network जैसे Kolkata सहर इसका रेंज थोड़ा सा ज़्यादा होता है क्योंकि city तो कुछ बड़ा होगा ना किसी भी office स्कूल या बिल्डिंग के मुकाबले अभी वैन का देखो इट इस यूज़ फोर कंट्रीज वाइड एरिया network का यूज़ हम कंट्री के रिए करते हैं मालीजिए अगर मैं बोल दूँ आपके कि पूरे इंडिया में कोई एक नेटवर्क लगा दो तब आप वाइड एरिया network यूज़ करेंगे तो इसलिए इसका रेंज ज्यादा रहेगा क्योंकि इंडिया काफी बड़ा है थर्ड पॉइंट देखो ट्रांस्मिसन इस पीड ओफ डेटा हाई लान नेटवर्क में जो डेट ट्रांस्मिसन का स्पीड हो वो काफी ज्यादा होता है ज्यादा क्यूं होता है क्योंकि इसका रेंज कम होता है यह एक बिल्डिंग या फिर ओफिस कहीं भी आप यूज़ कर चकते स्कूल कोलेज क्यों कम होता है क्योंकि इसका रेंज काफी जादा होता है लाइन के मुकाबले कॉलकाता सहर तो बड़ा होगा ना किसी भी ओफिस या बिल्डिंग के मुकाबले इसलिए अभी इसमें देखो स्पीड जाँ होता है क्योंकि पुरेंच में अगर रहेंगे तो फूरेंज में सिलो हो जाता है फॉर्थ पॉइंट देखो लान नेटवर्क रेंज जीरो टू वन फिप्टी मीटर हमारा जो लोकल एरिया नेटवर्क होता है उसका रेंज होता है जीरो से डेड़ सो मीटर के बीच तो इसी रेंज के अंदर तो हमारा स्कूल कोलेज बिल्डिंग यह सब आज आएगा कोई पर्टिकुलर लोकेशन ठीक है अभी मेट्रो पॉलिटन एरिया का रेंज देखो मैं नेटवर्क रेंज पांच से पचास किलो मेटर फाइब टू फिप्टी किलो मीटर इसका रेंज होता है इतने रेंज में तो कोई भी एक सहर आई जाएगा जैसे कॉलकाता ठीक है तो य दुनिया के लिए भी इसका यूज कर सकते हो यह आपके उपर है फिप्ट पॉइंट देखो लैन नेटवर्क ओनर सी पिस प्राइवेट हमारा जो लोकल एरिया नेटवर्क होता है उसका ओनर सी प्राइवेट होता है मतलब आप इसमें खुद के मालिक होते हैं आप अपना ओफिस में नेटवर्क लगाना है तो थोड़ी ना कोई गवर्मेंट लगा के देगा आपको खुद लगाना पड़ेगा तो आपका प्राइवेट चीज हुआ मैं का देखो मेट्रोपोलिटन एरिया नेटवर्क ओनर सीपिस प्राइवेट और पब्लिक इसका जो ओनर सीप होता है वो प्राइवेट भी हो सकता और पब्लिक भी हो सकता है प्राइवेट क्यों माल लिजे आप किसी सीटी में नेटवर्क विछा रहें अपने लिए तो वो प्राइवेट होगा आपका नेटवर्क होगा और गवर्मेंट किसी सीटी में वहीं नेटवर्क स्टैबलिस होता है अब इस सिट्स पोइंट देखो इजी टू मेंटेन लोकल ए 8 को मैंटेन करना काफी easy होता है इजी क्यों होता है क्योंकि इसका इंज कम होता है इसका और से private होता है इस तरह रिजन से यह easy हो ता मेंटेन करना हर। इसमें देखो तो also difficult to maintain than man as well as land network इसे तो और ज्यादा difficult होता है maintain करना क्योंकि इसका रेंज तो और बहुत ज्यादा होता है जितना ज्यादा रेंज होगा उतना difficult होगा इन्हें maintain करना अभी लास्ट पॉइंट दो को land network error rate and setup cost is low हमारा जो land network होता है उसका error rate और setup cost बहुत कम होता है माली जे आप land network यूज कर रहे हैं तो इसमें फॉल्ड का chances काफी कम होता है और आपको land network establish करना है अपने office या फिर इसकूल में तो इसका cost भी आपको काफी कम पड़ेगा इसमें क्या है मैं इसमें आपको average cost लगेगा setup करने के लिए और साथी साथ इसमें फॉल्ड का जो tolerance होता है वह भी एवरेज होता है मतलब 50 परसेंट इसमें एरर आते रहता है इसमें क्या होता है वान network error rate and setup cost is very high इसका जो error rate होता है वह काफी जादा होता है साथी साथ इसका setup cost भी जादा होता है क्यों क्योंकि यह पूरे country के लिए अगर आपको एक particular network establish करेंगे तो अब यह उसमें आपको ज्यादा खर्चा आएगा उसमें error भी बहुत मिलेगा क्योंकि यह पूरे country में बिछा हुआ है तो गाइस अगर आपसे पूछ देना exam में difference क्या है इन तो इन सभी points को लिखेगा एक number भी आपका नहीं कटेगा और अगर किसी particular जैसे चैनल के बारे में पूछ दे तो मैंने land के बारे में seven points discuss की है इन seven points को आप लिख दीजेगा तो वाटी बीडियो में हम्ने देखा लाइन क्या होता है man क्या होता है रवैन क्या उतर साथी साथ इन तीनों में डिफरेंसे सब्सक्राइब कर दीजेए